अगर आप sales और marketing से जुड़े हुए हैं तो customer को convince करने की आप में skill होनी चाहिए किसी भी customer को कितना convince करना पड़ेगा यह depend करता है customer to customer आपको हर type के customer मिलते हैं किसी को अपना product पेशना आसान होता है वहीं किसी को अपना product पेशना बहुत ही मुश्किल हो जाता है सही customer ढूना आपकी priority होती है माना अगर आपके पास कोई video product है तो आप किस को चुनेंगे जाहिर आप ladies को ही अपना customer बनाएंगे क्योंकि उन्हीं को ही आपके product में interest होगा और अगर आप उन्हें अच्छे से convince करने जाते हैं तो आपका कितना भी product पिक सकता है और अगर आप एक आग दो demo करके दिखातेते हैं तो आप उनका फरोसा भी चीत ले जाएंगे और यही नहीं आज प्रोड़िक्स की ladies भी आजाएंगे आपस product खईबने और वही अगर आपके पास gadgets होते हैं तो आप किसे अपना customer बनाएंगे आप chains को ही अपना customer बनाएंगे क्योंकि chains को आपके gadgets में ज्यादा interest होगा आपका product चाहें जितना भी अच्छा हो अगर आप अपने customer को convince नहीं कर पाएंगे तो आप अपना एक भी product नहीं बेच पाएंगे इसके लिए आपके पास अच्छी communication skill होनी चाहिए आपको पता होना चाहिए कि आपको अपने customer से कैसे deal करना है आपके पास बात करने की ऐसी कला होनी चाहिए जिससे किसी भी customer को अगर आपके product में जरा भी interest ना भी आ रहा हो तो भी interest जाग जाए और वो आपसे product खईद ले तो ऐसा क्या करें कि customer आपकी बात सुनने पर मजबूर हो जाए शुरुबात करेंगे बिल्कुल basic से सबसे पहले आपको आराम से बात करने की आदत होनी चाहिए soft voice में बोले और respect देते होई बोले इससे customer काफी comfortable महसूस करता है और बहुती speed में न बोले जिससे कि customer को कुछ भी समझना मुश्किल हो जाए simple language यूज़ करें ताकि customer आपकी बात को असानी से समझ जाए बहुत ज़्यादा technical word ना यूज़ करें क्योंकि आपका customer कोई भी हो सकता है इसलिए customer को उसकी language में ही अपने product को समझाने की कोशिश करें बात करते से में अपनी body language का भी थ्यान दे confident दिखें जब आप confidently बात करेंगे तो customer को लगेगा कि आपके product में वा कई दम है चेहरे पे smile रखे और eye contact बना कर बात करें और भी body language पे अगर आप जानकरी चाहते हैं तो body language की video की link आपको इस video की end में मिल जाएगी देख लिजएगा आप अपनी body language को जितना positive बनाएंगे आपका काम उतना ही आसान होगा selling और marketing ये नीव होती है trust आपको अपने customer का भरोसा चीतना होगा पर ये कैसे होगा इसमें कई steps आते हैं सबसे पहले आपको आदर डालने चाहिए जाधा सुनेगे पहले आप अपनी customer के सुने उसकी problem सुने ये जानने की कोशिश करें कि उसकी क्या need है क्या demand है और ये तभी हो सकेगा जब आप customer को अपनी बात पुरी करने देंगे मिलते ही आप अपने product को लेके शुरू मत हो जाएए बलकि जाने वो क्या करता है वो किस background से है उसकी income क्या है इसे आपको idea मिल सकेगा कि वो आपका product खई देगा के नहीं connection बिल्ड करें जानने की कोशिश करें कि आप में और customer में क्या common है जैसे आप तोनों किसी same state या city से belong करते है या कुछ नो कुछ अगर आप तोनों में common मिलता है तो इसी से ही connection बिल्ड होता है और customer जब अपनी जैसा ही किसी को पाता है तो वो जादा comfortable होता है उसे अपना अपन से महसूस होता है यही strategy अपनाई जाती है अपने sales को बढ़ाने के लिए तो customer को time दे उनका भरोसा जीते और एक बार connection जब बिल्ड हो जाता है तो भरोसा जीतना और भी आसान हो जाता है फिर बात-बात पर आप अपे product पे आईए आप customer से पूछे कि क्या आपने इस product को कभी use किया है customer उस product से लेटर अपने सारे experience बताएगा अच्छा यह बुरा हो सकता है वो आपको यह बताए कि उसने यह product खईदा था पर वो बेकार निकला उसमें क्या क्या कमिया थी वो सब आपको बताएगा आप पे भरोसा करते हुए बस आप सुनते जाएगे उसे लगना चाहिए कि आप उसकी problem को समझ रहे हैं फिर आपका काम होगा कि वो सबी problem का solution देना आप बताएगे कि आपका product उस product से क्यों बेटर है आपको एक मौका मिलेगा अपने brand को superior बताने का और उसे भरोसा दिलाएगे कि आपके product में वो सारी कमिया नहीं है देखे सबी को अपने money से attachment होता है कोई भी customer अपने पैसे को यही waste नहीं करना चाता है बलकि सोस समझ के invest करना चाता है पर अगर वो कोई product खईता है और वो गरबर निकलता है तो यही problem वो आपको बताता है कि उसका पैसा waste गया बस इसी चीज़ को आपको elaborate करना है आपको यह कहना है कि पैसा किती मेहनत से आता है आपको यह जताना है कि आप अपने customer की पैसे की value करते है उनको भरुसा दिलाना है salesman के customer से connection building करने के कई example आपको daily wrap मिलते है जैसे अगर आप fruit या vegetable खई दे जाते है जो fruit seller होता है वो आपका भरुसा जीतने के लिए आपसे क्या कहता है कि fruit बहुत ही मीठा है भरुसा नहीं है तो काट के उसी वक्त आपको खिलाता है एक तरीका होता है अपने customer का भरुसा जीतने के लिए वैसे ही आपने कई salesman को देखा होगा वो कहते हैं कि मुझ पर भरुसा करके यह समान ले जाओ अगर कुछ गर्बर निकलेगा मैं तुरंत ही इसे वापस कर लूँगा कहने का मतलब है कि अगर आपने customer का भरुसा जीत लिया तो आपका 90% काम हो जाएगा आपका product उस वक्त बिके या न बिके लेकिन अगर आपने भरुसा जीत लिया तो जरुत परने पर वो आप ही को call करेगा अभी कबार customer की हां में हां भी मिलाना पड़ता है जब customer कुछ बोल रहा हो तो आप चुप चाप उसकी बात को सुने सही हो या गलत उसकी बात को काटे ना बलकि आप अपने सहमती दिखाए या सिम्पैदी दिखाए customer को यह लगना चाहिए कि आप उसके पक्ष में है तब ही वो आप से खुल का बात करेगा और अगर आप उसकी किसी बात से आसा मत होते हैं तो आप अपने बात को इस तरह से रखे कि आपका कहना बिलकुँ सही है सर पर या बट कहते हुए आप अपना point of view रखे पर customer को यह नहीं लगना चाहिए कि आप उसके against कुछ बोल रहे हैं पर आपका product वाकई अच्छा होना चाहिए otherwise आपकी की गई भैनत सारी waste हो जाएगे और आप customer का भरोसा भी खोएंगे आपकी dressing sense और communication skill इस line में major role play करती है आपको well dress रहना चाहिए और अपनी communication skill पे ध्यान देना चाहिए आप में बात करने की कला होने चाहिए इनी दोनों से आप customer को impress कर पाते हैं अपनी product की सही सही जानकारी दे और इसकी benefits बताना न भूले क्यों यह customer को product की details से जादा benefits को जाने में जादा interest होता है और साथ में loss भी बताए कि अगर आप इस product को नहीं खरीते हैं तो आप क्या खोएंगे लोगों को कुछ भी खोने का भी जादा डर होता है अगर आप कोई product discount पर बेच रहे हैं तो आप अपने customer convince करें कि यह मौका बार बार नहीं आएगा discount पर यह product बहुत तेजे से बिक रहा है अगर आप यह opportunity खोते हैं तो आपको यह opportunity बात में नहीं मिलेगी इस तरह से बात करेंगे तो customer को यह लगेगा कि अगर वो यह product नहीं ख़ई देगा तो उसका बहुत बड़ा नुक्साम हो जाएगा जब customer से बात करें तो आप we यह हम शब्द का भी यूज़ करें चुकि यह बताता है कि आप customer को खुद से अलग नहीं देखते हैं जो customer feel करता है वही आप भी feel करते हैं सेम प्रॉब्लम सभी को होती है फिर चीजों को relate हम कर पाते हैं जब customer को आपके product की कोई जरुवत नहीं होती है या उसमें कोई interest नहीं होता है तो आप दूसरा product बताते हैं और जब वह भी नहीं पसंद आता है तो आप दीसरा बताने लग जाते हैं इसी तरह से आप एक एक करके बताते जाते हैं इससे customer और भी ज़्यादा confused जाता है और कुछ decide नहीं कर पाता है फिर वह आपका product नहीं खाईता है बल्कि आपको कोई दो best options ही बताने चाहिए और यह कहते हुए कि आपके needs को जानते हुए आपके लिए यह दो best option है और फिर customer को decide करने दे अगर customer का भरुसा जीतना है तो face to face meeting के लिए try करे फोन पे product sale करने के कोशिश ना करें बल्कि उसे मिलने के लिए कहें जब आप personally मिलेंगे तो customer को आप पे भरुसा हो सकेगा और आपका एक से जादा product भी sale हो सकेगा अगर customer को आपके product की बिल्कुल भी जरुवत नहीं है तो आप जब अदस्ती ना करें अगर आपको पता है कि customer अलड़ी उस product को use कर रहा है तो force ना करें या अगर customer को उस वक्त उस product की बिल्कुल भी जरुवत नहीं है तो आप convince भी ना करें बल्कि अपना contact number दे दे की जरु वक्त देने के लिए धन्यवाद तो ये था आज का वीडियो अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी भी हेल्प मिलती है तो आप कॉमेंट करके जरूर बताईगा अगर वीडियो पसंद आये तो लाइक किजेगा और लोगों के साथ शेयर भी किजेगा और इस वीडियो के एंड में और भी वीडियो के लिंक मिल जाएगी उन्हें भी देख लेजेगा थैंक यू पर वाचिंग